हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएं।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को बहुत बहुत प्यार भरा नमस्कार। तो साथियों, आज हम चर्चा करेंगे आपके साथ आपके अपने मासिक लव राशिफल के विषय में, यानी कि मंथली लव राशिफल। ये जनवरी 2024 का है और पूर्ण रूप से लगन राशि पर आधारित है। और आज की जो चर्चा है, जो मेष से लेकर मीन तक बारह लगन राशि हैं, उनमें आज जो हम चर्चा आपके साथ करेंगे, अपने दर्शकों के साथ, वो करेंगे जो हमारे kark लगन राशि के मित्र हैं, यानी कि जिनका कैंसर असेंडेंट बनता है, उनके विषय में बात होगी और बताएंगे कि ये जनवरी 2024 आपकी लव लाइफ को लेकर के, आपके लव रिलेशंस को लेकर के, मैरिड लाइफ को लेकर के, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में अगर आप हैं तो उसको लेकर के, सिंगल अगर आप हैं तो उसको लेकर के, डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट्स पर अलग अलग बात करेंगे आपसे और बताएंगे आपको डिटेल में। तो साथियों, सबसे पहले बात करेंगे जो हमारे kark लगन राशि के जो मित्र हैं, जो सिंगल हैं। सिंगल का मतलब यह है कि अभी उनकी लाइफ में कोई उनका मित्र नहीं है। अब क्योंकि आपका कोई मित्र नहीं है, एक तो ये बात होती है कि आप किसी को पसंद करना शुरू कर दिए या काफ़ी समय से पसंद भी करते हैं, लेकिन कुछ ऐसी मजबूरियां थीं, कुछ ऐसी समस्याएं थीं, कुछ प्रॉब्लम्स थीं कि जिनके रहते हुए आप आगे नहीं बढ़ पा रहे थे। दिमाग में, दिल में तो आपके है बंदा या बंदी जो भी है, मेल या फीमेल, लेकिन आप कुछ कारणों से बात आपकी आगे नहीं बढ़ पा रही थी। अब ये जो जनवरी का महीना है, ये बहुत प्रॉमिसिंग मंथ लगता है मुझे आपके लिए, और किस मायने में रखता लगता है ये मैं अब आपको बताने जा रहा हूं। देखिए, बात यह है कि इस पूरे महीने आपका एक बहुत अच्छा योग बन रहा है और सबसे ज़्यादा जो आप रोमांटिक रहेंगे, यानी कि जो दिल और दिमाग दोनों में रोमांस आपके छाया रहेगा। ये एक जनवरी से और अठारह जनवरी तक तो बहुत ज़्यादा आप इसमें डूबे हुए रहेंगे, यानी कि हर समय हर पल आपके ये दिल और दिमाग पर रोमांस छाया हुआ रहेगा। पहली बात। दूसरी बात कि चलिए रोमांस तो छाया हुआ रहेगा, अब आप जिसको पसंद कर रहे हैं या जिसको पसंद पहले से ही किए हुए हैं, क्या उसके साथ बात आगे बढ़ पाएगी? बहुत अच्छे ढंग से बढ़ पाएगी साथियों।
थोड़ा सा आपको इनिशिएटिव लेने की ज़रूरत है। चीज़ें बहुत ही सिस्टमेटिक वे में आगे बढ़ेंगी, बहुत अच्छी तरीके से बढ़ेंगी और आप पूर्ण रूप से उन सारी जितनी भी वो डेवलपमेंट्स होंगे या जितनी एक्टिविटीज़ होंगी उनसे पूरी तरह से सेटिस्फाई होंगे आप। जिस तरीके से आप चाहते हैं आपके अनुकूल परिणामों की प्राप्ति आप सिंगल जातकों को kark लगन राशि के जो हैं जनवरी 2024 में हो रही है। विशेष रूप से 1 जनवरी से और 18 जनवरी के बीच में बहुत मनपसंद रिजल्ट्स आपको मिल पाएंगे। और मैं आपसे इतना भी कहना चाहता हूं कि देखिए, शादी विवाह का तो योग पूरी तरह से नहीं है इस जनवरी में, लेकिन हाँ एक बात मैं कह सकता हूं ग्रहों की स्थिति को देखते हुए कि आपका जो मित्र है जिसको आप पसंद कर रहे हैं या कर चुके हैं या जिसमें जिस मेल या फीमेल जो भी है उसमें आपकी जो रुचि है ये दिन प्रतिदिन बढ़ेगी। और ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ आपकी तरफ से ही ऐसा होगा, जितना आपकी साइड से होगा उससे कहीं ज़्यादा आपका मित्र आप में दिलचस्पी लेगा। अब तो आप इस रिलेशनशिप को जितना ज़्यादा और जितना अच्छे ढंग से मजबूत कर सकते हैं, ग्रहों का पूरा सपोर्ट आपको मिल रहा है। इस मैंने डेट भी आपको दी है 1 जनवरी से 18 जनवरी तक, तो आप इसका पूरा पूरा लाभ लीजिए। आपका जो मित्र है उसके भी दिल और दिमाग में आप ही रहेंगे और आपके तो दिल और दिमाग में वो रहेंगे ही। तो ये जो समय है एक दूसरे के लिए बहुत पॉजिटिव है और ग्रहों का पूरा समर्थन है, पूरा सपोर्ट मिलेगा आपको, सहयोग मिलेगा। तो आपके लिए ये बहुत एक तरीके से लाभ उठाने के लिए कहेंगे हम तो कि ये बहुत ऐसा पीरियड है जिसका आपको लाभ लेना चाहिए, क्योंकि ऐसी ग्रहों की स्थिति रोज रोज नहीं होती है। तो ज़्यादातर निराशा ही रहती है किसी ना किसी कारणवश, क्योंकि ग्रहों का सपोर्ट पूरी तरह से नहीं मिल पाता है जीवन में। और इस क्षेत्र में यानी कि आपके जो सिंगल जातक है आपके लव अफेयर के मामले में बहुत अच्छा सपोर्ट है, तो आप इसका जितना अधिक लाभ ले सकते हैं ज़रूर लें और आप आगे बढ़ें, आपको अच्छी सफलता प्राप्त होगी, आपके मित्र का आपको पूरा सपोर्ट मिलेगा और एक अच्छी इंटीमेसी आप दोनों में बनेगी। अब मैं आपको ये 18 तारीख तक के विषय में तो बता चुका हूं। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि 18 के बाद हालात कैसे रह सकते हैं। तो मेरे प्रिय साथियों देखिए, 18 के बाद जो आपके हालात हैं ये और अधिक मजबूत होंगे, मजबूती की तरफ बढ़ेंगे। मैं पूरा जनवरी का महीना ये कह सकता हूं कि आप कहीं बाहर जाने का भी प्रोग्राम बना सकते हैं एक दूसरे के साथ, कहीं दूर निकल जाएं यात्रा पे, पिकनिक के तौर पे, और अपनी यात्रा का को भी एंजॉय करेंगे। एक दूसरे का साथ भी आप एंजॉय करने वाले हैं। तो ये तो काफ़ी पॉजिटिव रिजल्ट्स जो हैं मैं देख पा रहा हूँ इन ग्रहों को देखते हुए। ऐसी जो इंडिकेशन आ रही है ग्रहों की ओर से बहुत पॉजिटिव आ रही है आपके लिए, kark लगन राशि के जो जातक सिंगल जातक हैं। हाँ, मैं ये ज़रूर कह सकता हूँ कि विवाह का योग अभी नहीं है, लेकिन एक बात यहाँ पर और भी है, कोई भी चीज़ें ऐसी जब हुआ करती हैं तो वो स्टेप बाय स्टेप ही होती हैं। अब मान लीजिए कि पहले आपकी अंडरस्टैंडिंग बनी, पहले आपकी बॉन्डिंग हुई एक दूसरे के साथ, जब आपने एक दूसरे को समझ लिया, आप आगे बढ़ने के लिए तैयार हैं इस रिश्ते में, तो फिर सेकंड स्टेप होता है कि भाई पेरेंट्स को कॉन्फिडेंस में लिया जाए, क्योंकि उनका भी कंसेंट चाहिए। तो यहाँ पर मैं देख रहा हूँ इस महीने एक जनवरी से चौदह जनवरी के बीच में आपको आपके पेरेंट्स का भी कंसेंट आपके साथ रहेगा, अगर आप ये मैटर घर में रेज करते हैं तो वहाँ से भी आपको सपोर्ट मिलेगा आपके पेरेंट्स का चौदह जनवरी तक। चौदह के बाद थोड़ी सी कुछ समस्याएं हैं कि जिसमें आपके लिए थोड़ी वो दिक्कत बन सकती है पेरेंट्स की तरफ से, तो आप चौदह से पहले पहले ही उनका जो भी आप कॉन्फिडेंस गेन करना है कर सकते हैं, उनको कन्विंस करना है तो आसानी से हो जाएंगे वो। इसका भी आप लाभ जितना ले सकते हैं ज़रूर लें, मैंने आपको ड्यूरेशन दे दिया है। अब आगे बात करते हैं कि आप जो kark लगन राशि के हमारे मित्र हैं, अगर वो ये कहते हैं कि साहब हमारा पहले से कोई रिलेशनशिप में हैं हम, या हमारा अफेयर चल रहा है, आप बताएं जनवरी का महीना कैसा जाने वाला है। मैं तो इतना ही कहूँगा कि भाई जनवरी का महीना आपका है, kark लगन राशि के जातकों का है। अगर आप अफेयर में हैं या फिर आप लिव इन रिलेशन में हैं, जिसमें भी हैं, जो भी जिस प्रकार का भी रिश्ता आपका बना हुआ है या आपने बनाया हुआ है, आप इस रिश्ते में आपके प्रोग्रेस होगी और ये दिन प्रतिदिन डे बाय डे और मजबूत होगी रिलेशनशिप आपकी। बस इतना ज़रूर है कि ये रिलेशनशिप तो इस महीने पूरी तरह से मजबूत होगी ही, वो आप महसूस भी करेंगे और उसको एंजॉय भी करेंगे। लेकिन हाँ, विवाह का योग अभी नहीं है। अगर आप ऐसा सोच रहे हैं या सोचते हैं कि हम जल्दी ही विवाह कर लें, तो विवाह का योग अभी नहीं है। अब बात करेंगे कि जो विवाहित महिला पुरुष हैं, मैरिड कपल्स हैं, उनका वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा। प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहता हूं कि आपका वैवाहिक जीवन एक तरीके से सामान्य ही रहेगा, सामान्य से मध्यम के बीच में। लेकिन जो आपका लाइफ पार्टनर है उसको स्वास्थ्य से रिलेटेड, जैसे कि मोस्ट प्रोबेबली शुगर वगैरह या डायबिटीज़ की समस्या से दो चार होना पड़ सकता है, या फिर थोड़ा सा जैसे कि फैट्स की प्रॉब्लम हो जाती है, फैट बढ़ जाता है, चर्बी बढ़ जाती है, तो उसको लेकर के भी थोड़ी समस्या हो सकती है चलने में, फिरने में, उठने में, बैठने में। तो ये इस तरीके की समस्या हेल्थ को लेकर के रह सकती है। थोड़ा सा एक्सरसाइज वगैरह अगर प्रॉपरली हो और खान पीन पर अगर ध्यान दिया जाए तो ये चीज़ काफ़ी हद तक ठीक हो सकती है। तो इस जिस बात की संभावना बनती है लाइफ पार्टनर को लेकर के स्वास्थ्य से रिलेटेड, वो हमने आपको भी बताया है। और बात होगी आगे कि यदि आप मैरिड हैं, लेकिन मैरिड होने के साथ साथ आपका एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर भी पहले से कहीं चल रहा है, तो साथियों अगर आपका कहीं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है तो इसमें तो कोई दो रहा नहीं कि ये एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर का आप भरपूर, यानी कि आपके दोनों के एक विश्वास में कोई कमी नहीं रहेगी एक दूसरे के प्रति। लेकिन क्या है कि कुछ ऐसे भी ग्रहों का प्रभाव बना हुआ है यहाँ पर जिनके कारण विशेष रूप से गुरु बृहस्पति, उनका कुछ ऐसा प्रभाव बना हुआ है कि सब कुछ चीज़ें ठीक रहेंगी, बावजूद सारी चीज़ों के होते हुए ठीक होने के बावजूद भी आप उतना एंजॉय नहीं कर पाएंगे जितना आप करने का विचार या तो रखते हैं या आपको करना चाहिए था दूसरे ग्रहों के कारण। जो ऐसी स्थिति भी बनी हुई है कि आप पूरी तरह से उसको अपनी रिलेशनशिप को एंजॉय करें, लेकिन यहाँ पर गुरु बृहस्पति आपको ऐसा करने के लिए रोकेंगे। आप स्वयं ये चीज़ फील करेंगे, महसूस करेंगे कि नहीं, मेरे लिए पहले मेरी फैमिली है, मेरी मैरिड लाइफ है, ये चीज़ मेरे लिए सेकेंडरी है। कुछ इस प्रकार की गुरु बृहस्पति आपके दिमाग में फीलिंग लाएंगे। बाकी जहाँ तक आपके उस मित्र का प्रश्न है या आपकी तरफ से, वैसे कोई कमी नहीं रहेगी, लेकिन यही है कि जो मैंने आपको बात बताई है ये चीज़ ज़रूर रहेंगी, इस तरीके के डेवलपमेंट रहेंगे। तो कोई विशेष प्रोग्रेस सब चीज़ें के होते हुए भी हो नहीं पाएगी। आगे बात करते हैं जो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में चल रहे हैं साथी हमारे kark लगन राशि के, उनके लिए कैसा रहेगा। भाई ये जनवरी का जो महीना आ रहा है, विशेष रूप से एक जनवरी से और 18 जनवरी तक का जो समय है, देखिए ग्रहों का तो पूरा सपोर्ट है। अब आप या आपका जो मित्र है उनके अपने व्यक्तिगत कुंडली में जो ग्रह हैं वो क्या कहते हैं वो तो हमने नहीं देखा है, हम तो ग्रह गोचर की स्थिति के आधार पर आपको ये प्रेडिक्शन दे रहे हैं। तो ग्रह गोचर की जो स्थिति है वो तो बहुत फेवरेबल है आपके, यानी कि अगर आप नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हैं तो अगर आपकी कोशिशें जारी हैं तो आप तो दोनों ही एक दूसरे के काफ़ी नज़दीक आने चाहिए।
और दोनों की आपस में जो भी पीछे मिसअंडरस्टैंडिंग्स हुई हैं वो भी सब दूर होंगी, दूर होनी भी चाहिए, क्योंकि ग्रहों का अच्छा सपोर्ट मिल रहा है। और आप जो भी ये डेवलपमेंट होंगे उससे कहीं ना कहीं आप भी पूरी तरह से सेटिस्फाइड रहेंगे। आपके लिए भी एक बहुत अच्छा, मैं तो कहूँगा कि बहुत अच्छी न्यूज़ है ये कि प्लेनेट्स आपको इतना सपोर्ट देने जा रहे हैं एक जनवरी से विशेष रूप से अठारह जनवरी के बीच में। तो अगर आप कोई उनसे मिलने की कोशिश करते हैं या मिलना चाहते हैं या मिल करके कुछ और आगे का स्टेप लेना चाहते हैं तो उसमें सब में ग्रह आपको सपोर्ट करने हैं। मित्र भी आपको पूरा सहयोग करेगा। जितना आप मित्र को लेकर के गंभीर और चिंतित हैं उतना ही आपका मित्र भी आपको लेकर के रहने वाला है। तो दोनों तरफ से चीज़ें हैं, तो फिर देर किस बात की है मुझे नहीं समझ आता। अगर आप फिर भी कहीं उलझे हुए हैं या कोई रुकावट आ रही है तो फिर आपकी अपनी व्यक्तिगत कुंडली में भी कुछ ग्रहों की स्थिति को देखना या उनका एनालिसिस करना काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। अगर ऐसा है आपके केस में तो आप ऐसा ज़रूर करवा लें जैसा हम आपसे कह रहे हैं। तो प्रिय साथियों, ये था आप kark लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं उनका मंथली love rashifal जनवरी 2024 का। आपको पसंद आया है तो आप इसको लाइक ज़रूर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। अधिक से अधिक मात्रा में वीडियो शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी इस जानकारी का लाभ ले सकें। और यदि आप ये चाहते हैं कि जो भी वीडियो हमारे एस्ट्रोलॉजी के टॉपिक पर बनेंगे वे सभी विद नोटिफिकेशन समय रहते आप तक सीधे पहुंचें, तो उसके लिए फिर बेल आइकन जरूर पुश कर दीजिए। तो प्रिय साथियों, अब हम अंत में अपने इस कार्यक्रम का समापन करेंगे और अपनी वाणी को भी देंगे विराम और अपने आप सभी प्रिय दर्शक गणों से लेंगे इजाज़त। तो इसी के साथ आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।